चैप्टर फोर हीट में आज हम एक्टिविटी फोर पॉइंट वन देखेंगे। इसमें दिया हुआ है, अब हम इस चैप्टर में एक्टिविटी को देखते हैं। टेक थ्री लार्ज मग, तीन बड़े मग लेना है। Label them as A B C और उसको हम ए बी सी लिख देना है। पहले मग को ए, दूसरे मग को बी और तीसरे मग पे सी लिख देना है। Put cold water in mug A और मग ए में ठंडा पानी डालना है। And hot water in mug B और मग बी में गर्म पानी डालना है। Mix some mix some cold and hot water in mug C और साथ ही साथ मग सी में थोड़ा गर्म और थोड़ा ठंडा पानी डालना है, यानी गर्म ठंडे पानी को मिक्स करके हमें मग सी में डालना है। Now dip your left hand in mug A, उसके बाद हमें अपने लेफ्ट हैंड को मग ए में डालना है and right hand in mug B और राइट हैंड को मग बी में डालना है and the right hand in mug B. After keeping the hand in the two mugs for two three minute, उसके बाद हमें अपने हाथ को दो तीन मिनट तक मग ए और बी में रखे रहना है। Put both the hand simultaneously in mug C, उसके बाद से हमें क्या करना है, उन ए और बी मग में से अपने हाथ को निकाल के मग सी में डालना है जिसमें हम दोनों पानी मिक्स करके रखे थे। Do both hand get the same feeling, तो क्या हमें अपने हाथ में वैसी ही फीलिंग अनुभव होगी जैसे हमें पहले हो रही थी। तो अब यहाँ पे बूझो कह रहा है my left hand tells me that water in mug C is hot, कह रहा है कि हमारा लेफ्ट हैंड हमें बताया कि जो पानी मग सी में था वो गर्म है। And the right hand tells me that same water is cold, और हमारे राइट हैंड को ये पता चल रहा है कि वह पानी क्या है, ठंडा है। What should I I conclude, इससे हमें क्या पता चला। Boojho confusion shows that we can not always rely our sense sense of touch to decide whether object is hot और कोल्ड। तो बूझो को ये कन्फ्यूज़न हो गया, बूझो का कन्फ्यूज़न से ये पता चल रहा है कि हम हमेशा किसी चीज़ को छू के पता नहीं कर सकते कि वो गर्म है या ठंडी है। Some time it may deceive सब, कभी-कभी हमें इससे गलत इन्फॉर्मेशन भी मिल सकता है। Then how do we find out how an object really is, तो हमें कैसे पता चलेगा कि ऑब्जेक्ट कैसा है। A reliable measure of hotness of object is temperature, तो किसी ऑब्जेक्ट के हॉटनेस का पता चलना ही क्या कहलाता है, उसका टेम्परेचर कहलाता है। तो टेम्परेचर की डेफिनेशन हम क्या दे सकते हैं कि किसी ऑब्जेक्ट के किसी ऑब्जेक्ट के हॉटनेस का पता चलना। Temperature is measured by a device called thermometer. Temperature को।